धन्यबाद सर, सर मैं आदा मिनिट ज्यादा समय लूँगा क्योंकि परसों CAB में अपनी में पूरी बात नहीं रख पाया था सर सर गोरखाओं के साथ हमेशा अन्याय होता रहा है हलाकि इस सरकार से हमें बहुत उमीदे हैं मैं आपको कहना चाहूँगा सर मेरे पास एक सेंसेस का रिपोर्ट है 1941 का जिसके अंतरगर सारे जो गोरखा जो है हिल्ट राइट के नाते जाने जाते थे परंतु सर 1951 में बिना कारण गोरखाओं का ये अधिकार छीन लिया गया इसके लिए गोरखाओं के साथ कोई परामर्ज भी नहीं किया गया इस एतियासिक भूल को ठीक करने के लिए सर बिजेपी ने 2016 में इसकी पहल किया और प्रदान मंत्री जी ने स्वेम इसका आश्वशन दिया इसके लिए 2016 से अब तक सर तीन कमिटियां बनाई गई है परन्तु अभी तक इसका कोई समाधान नहीं हुआ एस्टी केतेगरी से बंचित होने के कारण जो गोरखा, नौर्थिस, डार्जिलिंग, तराई, दूवर्स और देश के अन्य हिश्चों में रहते हैं उनको बार-बार सर हरेस्मेंट और प्रताडित होना पड़ता है सर अता सर मैं आपके माध्यम से, सरकार से ये मांग करता हूँ कि ये जो प्रक्रिया है, ये जल सी जल पूरा किया जाए गोरखाओं को उनको जो है अधिकार मिले क्योंकि सर बार-बार ये जो CAB, NRC इस तरह के विश्या आते हैं तो गोरखाओं को जरूर जो है अरेस्मेंट होता है तो मैं चाहता हूँ कि वो अपने आपको और सुरक्षित मैसूस कर सके गोरखाओं को बहुत जोगतान देश के लिए है सर बहुत बहुत धन्यवाद से